चालो नेक कोशन करते हैं, कोशन रीड करो The potential energy of a system is represented in the first figure The force acting on the system will be force की value का graph क्या होगा देखो potential energy है ये Y axis पे और X axis पे जो है displacement है Position में changes आ रहे हैं, ठीक है यहाँ पर A के बराबर है इस point पे और ये slope है तो force और potential energy के बीच में क्या relation होता है F is equal to minus DU by DX होता है और DU by DX की बात करें अगर तो ये slope है और ये slope इसका slope कैसा है, constant है, straight line है curve होता तो U की value vary करती है X के respect में और ये variation जो होता constant नहीं होता, लेकिन क्योंकि ये slope है तो ये slope की जो value है, वो एक constant value होगी ठीक है, ये value एक constant straight line है तो constant हो गई, अगर ये कैसा होता, curve होता ऐसे या ऐसे graph होता तो U की value X के respect में vary तो कर रही है लेकिन variation जो होगा, वो constant नहीं होगा fix नहीं होगा, उस case में अगर curve होता तो तो यानि ये value constant है, तो DU by DX value अगर constant हो गई यानि F constant हो गया, negative में value होगी, लेकिन constant होगी, negative में पहली बात, दूसरी चीज़, जब ये straight line हो गया horizontal, यानि X axis के parallel हो गया, it means U की value change नहीं हो रही है X बदल रहा है, लेकिन U change नहीं हो रहा है, it means DU की value हो गई 0, यानि DU by DX की value भी हो जाएगी 0 तो अगर DU by DX की value 0 हो गई, तो force की value भी 0 हो जाएगी, तो अब देखो, पहले यहां से यहां तक, मानलो, O से लेकर A तक, O से A तक, F की value constant है, लेकिन negative में constant है, उसके बाद क्या होगा, force की value 0 हो गई, यानकि DU by DX की value 0 हो गई, इसलिए force की value 0 हो गई, तो कौन सा graph ज़्यादा appropriate है, C वाला ज़्यादा appropriate है, A वाला यहां तक ठीक है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ठीक है, लेकिन उसके बाद यह variation हो रहा है, 0 तक जा रहा है, लेकिन time ले रहा है, चीक है, जब कि यहां पर क्या हुआ, तुरंट चेंज हो गया, 0 में, जब कि यहां पर धीरे-धीरे 0 की तरफ चेंज हुआ है, यहां पर क्या हुआ है, C में, यहां से यहां तक constant है, negative में, F की value negative में constant है, यहां से यहां तक, अचानक से suddenly, यह 4 जीरो हो गया, जैसा कि यहां पर अचानक से change, जो है, 0 हो गया, इस वज़े से, C वाला graph ज्यादा appropriate है, चलो, मैं, question करते हैं,